भाई सच सच बताना, किसने चूड़ा मटर Bihari-स्टाइल खाया है? Bihar में चूड़ा मटर बिल्कुल अलग तरीके से बनाया जाता है। हमारे यूपी में जो पोहा बनता है या चूड़ा मटर बनता है उसका एक अलग स्टाइल होता है। भीषण सर्दी में अगर चूड़ा मटर Bihari-स्टाइल मिल जाए और गुड़ की चाय, तो फिर क्या बात है ना, इसी जन्म में स्वर्ग देखने जैसा होता है, है ना, मानते हैं ना। लेकिन क्या होता है, गुड़ की चाय सभी लोग नहीं बना पाते हैं, कहते हैं कि दूध फट जाता है। लेकिन अगर आप इस सीक्रेट रेसिपी को जान जाएंगे ना तो हर सर्दियों में गुड़ की चाय ही बनाएंगे। और भैया सर्दियों में मटर छीलने का मन नहीं करता तो मैं एक युक्ति लगाती हूँ, पति को फंसा लेती हूँ मीठी मीठी बातें करके। एक दो मटर मैं छिलती हूँ, बाकी सारी मटर ना मैं अपने पति देव से छिलवा लेती हूँ। भाई ठंडी इतनी होती है कि उंगलियां जम सी जाती है। बस ये मटर लेके चली मैं अब चूरा मटर Bihari-स्टाइल बनाने। ये मेरी मम्मी की रेसिपी है क्योंकि मेरी मम्मी उधर की ही है। सबसे पहले पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। यहाँ मैंने वन टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। और जब गर्म हो जाए तेल ना तो उसमें डालेंगे जीरा। जीरा डालने के बाद हरी मिर्च डालिए टेस्ट अकॉर्डिंग। हमारे यहाँ मिर्ची कम खाते हैं तो मैं मिर्ची कम डाल रही हूँ। इसके बाद पोहा डालेंगे। पोहा पतला वाला भी आता है, जो पेपर जैसा आता है पतला, वो भी आता है, और थोड़ा ये मोटा वाला आता है। तो अब मैंने यहाँ मोटा वाला लिया है। साथ में नमक डाल देंगे और धीमी आंच पे पाँच छः मिनट आपको इसको भूनना है, जब तक कि ऐसे हाथ में लेना और बिल्कुल क्रिस्पी हो जाता है एकदम। देखिए चूरा चूरा हो गया बिल्कुल। बस जी ये रेडी हो गया। अब इसको साइड में रख दीजिए। तो मैं इसे एक अच्छे से कटोरे में निकाल के रख दे। ये पैन ना मैंने अभी अभी लिया है सिर्फ प्रेजेंटेशन के लिए। फिर सेम पैन में वन टीस्पून के जितना मैं ऑयल डालूंगी। मैं यहाँ ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। टू थर्ड कप मूंगफली लिया है और इसे भी धीमी आंच पे हमें भूनना है और इसे तब तक भूनना है जब तक मूंगफली में ना क्रैक्स ना पड़ जाए। हल्की आंच पे इसको भी भूनना है। तेज़ आंच पे अगर भूनेंगे तो ये ऊपर से तो जल जाएगी लेकिन अंदर से नहीं पकेगी। ये देखिए मूंगफली अच्छे तरीके से भुन चुकी है। अब इस मूंगफली को भी निकाल करके हम साइड में कर लेंगे। ये एक बार तैयारी हो गई ना तो चूड़ा मटर बस आपको गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व ही करना रहता है। मैं तो आजकल पार्टी में ये देसी चीज़ें ही स्टार्टर में रखती हूँ। अब सेम पैन में वन टीस्पून ऑयल लिया और उसमें डाला लहसुन। बारीक कटा लहसुन एक टेबल स्पून लिया है। वन टीस्पून यहाँ पे हल्दी डाल रही हूँ। यहाँ पे बहुत सारे बिहारी लोग प्याज भी डालते हैं, बट आज मेरे पास प्याज नहीं था तो बिना प्याज के ही बना रही हूँ। सच बोलना सही रहता है, है ना। इसके बाद मटर को डाल देंगे और साथ का साथ डालेंगे नमक। नमक डालने से मटर जल्दी से पकेगा। सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद आप इसे ना ढक करके दो से तीन मिनट पका लीजिए। ढकने के बाद आपका मन करे तो भंगड़ा डांस भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि आज मेरे दोस्त मेरे घर आने वाले हैं और वीडियो बना के मैंने जहाँ वीडियो भी बना लिया, मेरी रेसिपी भी बन गई। और जब तक ये पक रहा है तब तक चाय बना लेते हैं। गुड़ की चाय बनाने के लिए सबसे पहले पानी को पैन में डालना है।
दो कप पानी में एक कप दूध डालती हूँ। इसी अकॉर्डिंग आप भी मेज़रमेंट कर सकते हैं। साथ में अदरक इलायची को ना अच्छे से कूच लीजिए, जैसे किसी दुश्मन को कूचने का मन कर रहा हो और कूच ना पाए तो मन ही मन और ज़्यादा कूचने का मन करता है। एनीवेज मैंने इसे अच्छे से कुच कुचा लिया है, तब तक पानी अच्छा गर्म हो जाएगा। अच्छा, कुच कुचाते वक्त ना अपनी स्माइल ज़रूर मेंटेन रखिएगा, क्योंकि वो सबसे ज़रूरी चीज़ है। डेढ़ चम्मच के जितना मैंने यहाँ पे अदरक और इलायची का ये पीस डाला। उसके बाद डालूंगी मैं यहाँ पे चाय पत्ती। चाय पत्ती मैं दो टीस्पून डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन चाय पत्ती डाल के भी इसे अच्छे से बॉईल करना ज़रूरी है। इसके बाद डालना है दूध। दूध रूम टेम्परेचर का होना ज़रूरी है, नहीं तो कहोगे नलिनी ने बताया नहीं। अब इसे अच्छे से खौला लो, जितना कड़ा आपको चाय पीनी है ना, कहते हैं तेज़ वाली चाय चाहिए, उतना आप यहाँ बॉईल कर लो। मैं यहाँ दो मिनट अच्छे से बॉईल कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे डालना है गुड़। और गुड़ कभी भी ये ढेली वाला मत डालिएगा, हमेशा इसे कुचकुचा के थोड़ा महीन कर लीजिए। मैंने इसे उसी ओखल में ना कुचकुचा दिया था तो ये पाउडर जैसा हो गया। वैसे मार्केट में पाउडर वाला जैगरी भी मिलता है, आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद दो तीन उबाला और दूंगी। गुड़ की चाय बनके रेडी है। चीनी को प्लीज़ अपनी ज़िंदगी से हटा दीजिए, गुड़ हीमोग्लोबिन को भी बढ़ाता है, तो इस वजह से गुड़ की चाय आप जाड़े भर तो ज़रूर पीजिए। अगर चाय पीने के शौकीन है तो इसी तरीके से चाय बनाइए। इधर देखिए भैया, मटर भी जो है, जो ढका था ना मैंने, वो पक के रेडी हो गया है। जब मैं इसे हाथों में इस तरीके से लूँगी, देखिए ये इस तरीके से आसानी से दब जा रहा है। इसे ज़्यादा गलाइएगा मत, नहीं तो बिल्कुल स्वाद अच्छा नहीं आएगा। अब यहाँ पे जरा सा ना मैं कुटी हुई लाल मिर्च और ऐड कर रही हूँ काली मिर्च के पाउडर के साथ। दोनों चीज़ें वन टीस्पून वन टीस्पून डाली है। बस जी, गर्मा गर्म मटर में आपको मूंगफली डालनी है और साथ ही डालना है आपको चूरा। और ये सारी चीज़ें ना बस डाल के मिक्स करना है और गर्मा गर्म ही सर्व करना है। तो जब भी आपको बनाना हो तो उतनी ही क्वांटिटी बनाइए जितना कि आपको खाना हो। बना करके इसे आप रखिएगा नहीं। और धनिया ज़रूर डालिएगा, इससे पौष्टिकता भी बढ़ेगी और साथ में स्वाद भी। एक बात ज़रूर बताइएगा आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं, ताकि अगले वीडियो में मैं आपका धन्यवाद कर पाऊँ। अनु शर्मा जी फ्रॉम कानपुर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हर एक वीडियो में मेरे लिए बहुत अच्छा अच्छा लिख के जाती हो, जिसकी वजह से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। चूड़ा मटर बिल्कुल बन के रेडी है बिहारी स्टाइल, और इधर हमारी गुड़ की चाय भी बन के रेडी है। अब आप देख रहे होंगे गुड़ की चाय बिल्कुल नहीं फटी है, ये मेरा वादा है। जब आप इस तरीके से गुड़ की चाय बनाएंगे ना तो गुड़ की चाय कभी भी फटेगी नहीं, यानी कि दूध बिल्कुल नहीं फटेगा, आपकी मेहनत और पैसा ज़ाया नहीं होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आपको वीडियो अगर पसंद नहीं भी आए तो भी आप डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन आप बताइएगा ज़रूर।
आपके बताने से जहाँ मुझे मोटिवेशन मिलता है, नए नए आइडियाज़ मिलते हैं, मैं अपनी गलतियों पे भी काम कर सकती हूँ। अभी के लिए आपकी नलिनी इजाज़त चाहती है। देश की और भी Traditional Recipes के साथ जल्द ही मिलूंगी। अपना ख्याल रखिएगा सर्दियों में खासकर। इंजॉय।